Meaning and definition of research. Research क्या मतलब होता है, क्या है Research की Definition. तो अब सपोज करिए, सपोज करिए कि you wants to buy a car, आपको जो है एक कार परचेज करनी है, या फिर you wants to take admission in UG और पीजी प्रोग्राम, किसी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में या फिर पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में जो है आपको एडमिशन लेना है। तो व्हाट विल यू डू, आप क्या करेंगे? ये आपके सामने प्रॉब्लम है, आप क्या करेंगे? तो आप सपोज करिए कि आपको कार परचेज करनी है, तो आप क्या करेंगे कि आप डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स को देखेंगे, होंडा है, मारुति सुजुकी है, हुंडई है, फिर उनके अलग-अलग मॉडल्स हैं, फिर उसकी क्या प्राइसिंग है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या माइलेज देती है, ये सारी चीज़ें आप देखेंगे, यानी कि उसके बारे में नॉलेज इकट्ठा करेंगे, इन्फॉर्मेशन सर्च करेंगे। उसके बाद आप क्या करते हैं, फिर फाइनली आप डिसाइड करते हैं अपने बजट के अकॉर्डिंग कि आपको कौन सा कार परचेज करना है, और फिर आप जो फाइनली परचेज कर लेते हैं। वहीं पे अगर आप यूजी या पीजी प्रोग्राम की बात करें कि आपको एडमिशन लेना है BBA B कॉम में या फिर MBA M com में, तो फिर आप क्या करते हैं, आप जो है अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ को देखेंगे, अपनी लोकेशन को देखेंगे, यूनिवर्सिटीज़ में कौन से कॉलेज एफिलिएटेड है वो देखेंगे, फिर अलग-अलग कॉलेज की प्लेसमेंट क्या है, फैकल्टीज़ कैसी हैं, वहाँ के एलुमनाई कैसे हैं, वहाँ की फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, वहाँ पे फैसिलिटीज़ क्या हैं, वो सारी चीज़ें आप देखते हैं, उनके बारे में नॉलेज इकट्ठा करते हैं, इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करते हैं, फिर आप कंपेयर करते हैं। कंपेयर करने के बाद फिर आप फाइनल डिसीजन लेते हैं कि आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो ये क्या है, यही आपने किया सर्च फॉर नॉलेज या इन्फॉर्मेशन। आपने क्या किया, आपके सामने प्रॉब्लम थी कि आपको कार लेना है, या फिर आपके सामने प्रॉब्लम थी कि आपको यूजी या पीजी प्रोग्राम एडमिशन लेना है, तो आपने उस प्रॉब्लम के लिए आपने क्या किया, नॉलेज या इन्फॉर्मेशन इकट्ठा की, और उसके बाद फिर फाइनली आपने एडमिशन या फिर आपने कार परचेज कर लिया। तो यही चीज़ Research कहलाती है। यही चीज़ क्या कहलाती है, Research. यानी कि आप जब किसी बात प्रॉब्लम के लिए नॉलेज इकट्ठा करते हो या फिर इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करते हो, तो वही चीज़ क्या कहलाता है, Research कहलाता है। इसी तरीके से अगर आप ऑर्गेनाइजेशन में देखेंगे, मैनेजमेंट में देखेंगे, तो आए दिन बहुत सारे डिसीजंस जो है मैनेजमेंट में लेने होते हैं। जैसे कि आप सपोज आप एक स्टार्टअप स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो सबसे पहला प्रॉब्लम कि आपको कौन सा प्रोडक्ट बनाएँ, आप कौन सा प्रोडक्ट डेवलप करें जिससे कि कस्टमर्स को परचेज करेगा, उसकी डिमांड बढ़ेगी। तो इसके लिए भी आपको क्या करना पड़ता है, Research करना पड़ता है। आपको मार्केट में जाना होगा, पब्लिक से मिलना पड़ेगा, उनसे डेटा कलेक्ट करना पड़ेगा, उनकी क्या नीड्स हैं, क्या वांट्स हैं, क्या डिज़ायर्स हैं, वो किस चीज़ को प्रेफरेंस करते हैं, कौन सी ऐसी नीड है जो फुलफिल नहीं हो रही है। तो यहाँ से आपको एक आइडिया आएगा कि हाँ ये प्रोडक्ट बनाया जा सकता है। तो ये किस पे है, Research पे डिपेंड करता है। इसी तरीके से आप जो है आपकी पैकेजिंग में, आपकी प्राइसिंग में, आप जो है मॉडल में चेंज करना चाहते हैं, तो ये सब Research के बेसिस पे डिपेंड करता है। आप टू जी, टू जी से थ्री जी, थ्री जी से फोर जी आया, फोर जी से फाइव जी आया, तो ये किस पे है, ये Research पे डिपेंड करता है। Research किए गए, इनोवेशंस होते चले गए। फाइनेंस में डिसीजन लेना है कि कहाँ पे कितना पैसा इन्वेस्ट करना है, कहाँ से पैसा लेना है, किस बैंक से लेना है, कब लोन लेना है, कितना पैसा इन्वेस्ट करना है, कितना जो है डिविडेंड्स डिस्ट्रीब्यूट करना है, ह्यूमन रिसोर्स में कि कब जो है प्रमोशन करना है, कब जो है इंसेंटिव देना है। तो अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग टाइप के प्रॉब्लम्स होती हैं और उसको डील करने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए आपको जो है Research करना पड़ता है मैनेजमेंट में भी। तो Research का मतलब क्या हो गया, Research का मतलब कि सर्च फॉर नॉलेज और इन्फॉर्मेशन। जब आप किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कोई नॉलेज इकट्ठा करते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन सर्च करते हैं, चाहे किसी फिनोमेना के बारे में जानने के लिए इन्फॉर्मेशन सर्च करते हैं या फिर उसके बारे में कोई नई जानकारी इकट्ठा करने के लिए इंफॉर्मेशन सर्च कर रहे हैं, किसी दो वेरिएबल, किसी दो लोगों के बीच में जो है कोई रिलेशनशिप डेवलप करने के लिए जो है इन्फॉर्मेशन या फिर नॉलेज सर्च कर रहे हैं, या किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो वो चीज़ क्या कहलाती है, Research कहलाती है। ठीक, तो आपने देखा होगा अभी हाल ही में कि कोविड वैक्सीन जो है डेवलप की गई। तो कोविड वैक्सीन को डेवलप करने के लिए भी मिनिमम जो है वन ईयर लग गए, एक साल लग गए उसको कोविड वैक्सीन को बनाने के लिए। तो कोविड वैक्सीन बना कैसे? तो वहाँ पे जब कोविड वायरस आया, कोविड वायरस से जब सिम्टम्स के बेसिस पे सबको पता चला कि अच्छा ये तो कोविड वायरस का सिम्टम है, उसके बाद फिर उस कोविड वायरस के बारे में जो डिटेल्ड स्टडी की गई, साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिफिक और सिस्टमेटिक सर्च किया उस पर्टिकुलर टॉपिक यानी कि कोविड वायरस के बारे में, और उसके बाद फिर उन्होंने जब उसके सारे पहलुओं को जाना समझा, उसके बाद फिर वो जो है कोविड वैक्सीन जो है वो डेवलप कर पाए। इसी तरीके से कोई भी मेडिसिन डेवलप होती है, किसी भी बीमारी के लिए जो भी मेडिसिन डेवलप होता है, पहले उस बीमारी को उस जो है सिम्टम्स है उसके बेसिस पे उसको स्टडी किया जाता है, फिर उसके बेसिस पे जो है मेडिसिन डेवलप की जाती है। तो कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे जो आज के टाइम पे होती है या फिर पहले भी होती रही है, सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आप जो है नॉलेज या इन्फॉर्मेशन सर्च करते हैं। तो जब वही चीज़ आप सिस्टमेटिक तरीके से करते हैं, साइंटिफिकली करते हैं, तो वही चीज़ Research कहलाती है। तो होप कि आपको समझ में आ गया कि Research क्या होता है। तो Research मतलब क्या हो गया, research refers to search for knowledge और इंफॉर्मेशन। Research को हम हिंदी में क्या कहते हैं, Research में अनुसंधान। तो जो when a scientific and systematic search for pertinent information on a specific topic is done, तो that is called research. जब आप जो है एक सिस्टमेटिक तरीके से, साइंटिफिक तरीके से किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठा करते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, डिसीजन मेकिंग करते हैं, तो वही चीज़ Research कहलाती है। अब Research में देखिए दो चीज़ें हैं। Research में या तो हो सकता है कि आप कोई नया इन्फॉर्मेशन क्रिएट करेंगे, या फिर ऑलरेडी जो मार्केट में अवेलेबल है उस इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके जो है आप कोई नया मेथड, कोई नया अंडरस्टैंडिंग, कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, तो वो Research ही कहलाता है। तो Research में क्या होता है, आप कोई नई नॉलेज क्रिएट कर रहे हो या फिर आप जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसी को यूज़ करके जो है आप नया कॉन्सेप्ट, मेथोडोलॉजी, अंडरस्टैंडिंग या फिर प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो ये भी चीज़ क्या है, Research ही कहलाता है। ठीक, जब आप कोई नया चीज़ डेवलप किए तो Research, जब ऑलरेडी कोई चीज़ एग्जिस्ट करती थी उसको क्रिएटिव तरीके से, नए तरीके से आपने कोई प्रॉब्लम को सॉल्व किया उसी इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके, तो वो भी Research कहलाया। तो अलग-अलग ऑथर ने Research को डिफाइन किया हुआ है। तो एक डेफिनेशन दी गई है रेडमैन एंड मोरी द्वारा, तो उन्होंने सिंपली डिफाइन किया है Research को कि research is a systematized effort to gain new knowledge, यानी कि जब आप एक सिस्टमेटिक एफर्ट लगाते हैं किसी नई इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करने के लिए, नई नॉलेज को इकट्ठा करने के लिए, जिससे कि आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें, कोई डिसीजन मेकिंग कर सके, तो वही चीज़ क्या कहलाता है, Research कहलाता है। तो रेडमैन एंड मोरी ने दिया। इसी तरीके से आप देखेंगे तो क्लिफोर्ड वुडी ने जो है Research को डिफाइन किया है। तो उन्होंने क्या कहा कि Research जो है कुछ अलग-अलग स्टेप्स कंप्राइज करता है, जब वो स्टेप्स परफॉर्म होते हैं तो वो Research कहलाता है। तो Research क्या होता है अकॉर्डिंग टू क्लिफोर्ड वुडी, तो research comprises defining and redefining the प्रॉब्लम, यानी कि यहाँ पे पहले हम प्रॉब्लम्स को डिफाइन करते हैं, फिर उसको रीडिफाइन करते हैं। प्रॉब्लम देखिए, कोई भी नॉलेज इकट्ठा करने जा रहे हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने जा रहे हैं, तो आपके सामने कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी, प्रॉब्लम होगी, कोई Objective होगा, प्रॉब्लम यानी कि Objective, Research Objective, तो Objective होगा तभी तो आप उसके आगे जो है अगला स्टेप परफॉर्म करेंगे, उसके लिए नॉलेज इकट्ठा करेंगे। तो आप पहले क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं, रिडिफाइन करते हैं प्रॉब्लम्स को, फिर फॉर्मुलेट हाइपोथेसिस, आप उसके लिए एक सजेस्टेड सॉल्यूशंस गेस करते हैं, गेस करते हैं, यहाँ पे फाइनल सॉल्यूशन नहीं है, ये गेस करते हैं कि हाँ ये सॉल्यूशन हो सकता है। उसके बाद फिर आप डेटा कलेक्ट करेंगे, उसको ऑर्गेनाइज करेंगे डेटा को, फिर उस डेटा को इवेल्युएट करते हैं। इवेल्युएट करने के बाद आप क्या करेंगे, एक डिडक्शन बनाएंगे कंक्लूजन पे, आप एक कंक्लूजन पे पहुंचेंगे, उस कंक्लूजन पे, उस कंक्लूजन के बेसिस पे ही जो है आप जो है फाइनल डिसीजन मेकिंग लेंगे कि हाँ ये चीज़ करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। क्लियर। और लास्ट में आप जो है उस हाइपोथेसिस को टेस्ट भी करते हैं जो आपने हाइपोथेसिस बनाई होती है। तो क्लिफोर्ड वुडी ने Research को क्या डिफाइन किया, क्लिफोर्ड वुडी ने कहा कि Research comprises defining and redefining the problems, formulating hypothesis और suggested solutions, collecting, organising and evaluating data, making deduction and reaching conclusion, and last carefully testing the conclusion to determine whether they fit the formulating hypothesis or not. तो जब आप ये सब करते हैं तो यही चीज़ Research कहलाता है। तो अगर आप सिंपली कहें तो Research मीन्स क्या हो गया कि systematized effort to gain new knowledge, to gain new information, वो Research कहलाता है, सर्च फॉर नॉलेज। और अगर आप साइंटिफिक तरीके से करें तो साइंटिफिक तरीके से defining and redefining the problem, formulating hypothesis, then data collection, organising and evaluating, then deduction, then reaching conclusion and then hypothesis testing. तो ये Research कहलाता है साइंटिफिक तरीके से अगर आप डिफाइन करेंगे तो। तो अलग-अलग ऑथर्स के अलग-अलग Definition मिलेंगे, लेकिन ओवरऑल Research का मतलब होता है कि जब आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, कोई नया चीज़ इंफॉर्मेशन गेन करने के लिए, नॉलेज के, नॉलेज गेन करने के लिए कोई चीज़ सर्च करते हैं तो वो चीज़ Research कहलाता है। देखिए Research में क्या होता है, कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट नहीं होती, Research कहीं ना कहीं स्कोप होता है। तो Research, searching again and again to gain new knowledge, Research. अब Research क्यों होता है? तो Research पर तो ऑब्वियस बात है प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। बहुत सारे सोशल प्रॉब्लम होते हैं जो आप Research के बेसिस पे सॉल्व कर सकते हैं, जैसे कि कोविड, अब कोविड की वजह से बहुत सारे लोग बीमार हो रहे थे तो उसके लिए जो है Research किया गया। Research करने पर उसके बाद उसकी वैक्सीन डेवलप की गई। गवर्नमेंट पॉलिसीज़ बहुत सारी होती हैं जो कि अलग-अलग Research करके जो है अलग-अलग कैटेगरी के लोगों के लिए बनाई जाती हैं। ठीक इसी तरीके से जो है बहुत सारी थ्योरीज, बहुत सारे आइडियाज़, बहुत सारे कॉन्सेप्ट डेवलप होते हैं, बहुत सारे इनोवेशंस हो रहे हैं, तो Research के बेसिस पर बहुत सारे डिसीजन मेकिंग होते हैं जो कि Research पे, जैसे मैनेजमेंट में, मार्केटिंग में, ऑर्गेनाइजेशन में, मैनेजमेंट में बहुत सारे जो है डिसीजन मेकिंग करने पड़ते हैं। तो डिसीजन मेकिंग किसके बेसिस पे होता है? Research के बेसिस पे। अब कस्टमर को क्या पसंद है, हम सपोज करिए कि आप कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं तो कौन सा प्रोडक्ट बनाएं, तो ये किस पे डिपेंड करता है? Research पे, कि जब आप मार्केट में कस्टमर की नीड्स को जानेंगे, उसकी वांट्स को जानेंगे, उसके बाद ही तो आप जो है, अ, प्रोडक्ट बनाएंगे। तो जब नीड और वांट्स को कैसे पता चलेगा? जब आप जो है Research कंडक्ट करेंगे। तो इंटरव्यू कर लिया, क्वेश्चनर का यूज़ कर लिया, या फिर डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स जो है उनका यूज़ करके जब आप डेटा कलेक्ट करते हो, एनालाइज करते हो, तो फिर आपको पता चलता है कि हाँ ये प्रोडक्ट बनाना बेटर होगा क्योंकि इन प्रोडक्ट्स की डिमांड कस्टमर के बीच में है। तो ये Research से पता चलता है।
Objective of research. Research का क्या Objective होता है, क्या गोल होता है, क्या एम होता है। Objective मीन सभी को पता होगा आप सभी को कि something that you try to achieve. Objective मतलब क्या होता है कि वो कुछ भी जो आप अचीव करने की कोशिश करते हो, आपको एग्जामिनेशन पास करना है, आपको फर्स्ट डिवीजन लाना है, आपको यूनिवर्सिटी में रैंक लेके आना है, आपको आई I T या फिर आई I am में एडमिशन पाना है, आपको आई ए एस या पी सी एस बनना है, तो कुछ भी हो सकता है। अगर आप ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी चला रहे हैं, तो आपका Objective हो सकता है कि to increase the market share, to increase the production, to increase the customer satisfaction, ये आपका Objective हो सकता है। तो Objective अलग-अलग लोगों का अलग-अलग नेचर का होता है। तो Research का Objective क्या होता है ना कि हम Research कंडक्ट करते हैं तो क्यों करते हैं। तो बट ऑब्वियस सी बात है, आपने Research की Definition पढ़ी है कि Research में क्या होता है कि हम टू सर्च न्यू इन्फॉर्मेशन, यानी कि हमारे सामने कोई प्रॉब्लम होती है, हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस होते हैं, उस प्रॉब्लम को, उस क्वेश्चंस के आंसर्स को डिस्कवर करने के लिए हम क्या करते हैं, Research करते हैं। तो Objective क्या हो जाएगा, to discover answers to question through the application of scientific procedure. जब आप साइंटिफिक प्रोसीजर का यूज़ करके आप क्वेश्चंस के आंसर्स को फाइंड आउट करने करते हैं तो वही चीज़ क्या कहलाता है, आपका Research का Objective कहलाता है। Objective of research, यानी कि आपने क्या किया, Research का यूज़ करके आंसर्स को फाइंड आउट किया। तो Research का पर्पज क्या हुआ, Research का Objective क्या हुआ, to find out the answers of the solution. इसी तरीके से मेन एम अगर हम बात करें Research का क्या है, तो find out the truth which is hidden and which has not been discovered, यानी कि या तो हिडन है उसको आप फाइंड आउट करने की कोशिश करते हो, या फिर आप डिस्कवर करने की कोशिश हो, पता ही नहीं था तो आप पहली बार उसको डिस्कवर कर रहे हो तो डिस्कवर करने की भी कोशिश करते हो। तो Research का मेन एम यही होता है कि जो हिडन ट्रूथ होता है या फिर जो अननोन चीज़ें होती हैं उसको नॉन में कन्वर्ट करने के लिए, उसको फाइंड आउट करने के लिए, प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को फाइंड आउट करने के लिए। क्लियर। इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे फिनोमिना होते हैं, ठीक है, जिसके बारे में हमें पता नहीं होता, तो Research के थ्रू हम क्या करते हैं, उस फिनोमिना के बारे में फैमिलियरिटी पाते हैं, गेन करते हैं। तो to gain familiarity with phenomena और to achieve new insight into it. Insight का मतलब क्या हो गया, डीप लर्निंग या अंडरस्टैंडिंग। तो किसी फिनोमिना के बारे में जानकारी हासिल करना या फिर उसके बारे में एक डीप अंडरस्टैंडिंग जो है गेन करने का मेन मोटिव भी होता है Research का, Objective होता है कि Research के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, किसी फिनोमिना के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं या फिर न्यू इंसाइट उसके बारे में जान सकते हैं। तो इस टाइप की Research को क्या कहते हैं, एक्सप्लोरेटरी Research या फॉर्मुलेटिव Research स्टडी भी कहते हैं इस टाइप के Research को। जैसे our sales are declining and we don't know why, मतलब हमारी सेल्स डिक्रीज हो रही है, कोई कंपनी का ऑनर है, आप ऑर्गेनाइजेशन है, वो कहते हैं कि हमारी कंपनी का जो सेल है वो डिक्रीज हो रहा है, लेकिन क्यों हो रहा है हमें पता ही नहीं है। तो अब इसके बारे में आपको जानना है कि क्यों हो रहा है आपका सेल डिक्रीज, तो आप क्या करोगे, Research करोगे। किस टाइप का, एक्सप्लोरेटरी Research करोगे। क्लियर। इसी तरीके से आपको किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल के बारे में, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानना है, ठीक है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को डिपिक्ट करना है सिचुएशन के बारे में या फिर किसी ग्रुप के बारे में कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानना है, तो आप क्या करते हो, डिस्क्रिप्टिव Research करते हो। डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्राइब करना, आप क्या करते हो, to portray accurately the characteristics of a particular individual, situation और ग्रुप। पोर्ट्रे का मतलब क्या होता है, डिपिक्ट करना, ठीक है। तो जब आपको किसी किसी पर्सन के बारे में, किसी इंडिविजुअल के बारे में, किसी ग्रुप के बारे में, किसी सिचुएशन के बारे में उसको डिस्क्राइब करना होता है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानना होता है, तो भी आप क्या करते हो, Research करते हो। और उस टाइप के Research को हम क्या कहते हैं, डिस्क्रिप्टिव Research कहते हैं। क्लियर? डिस्क्रिप्टिव यानी कि आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे डिस्क्राइब कर रहे हो चीज़ों को, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बता रहे हो। जैसे what kind of people are buying our product, तो आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, डिस्क्राइब करोगे इस टाइप की Research में, what kind of person are buying product, यानी कि किस टाइप के लोग हमारे प्रोडक्ट परचेज कर रहे हैं। तो आप kind of product, kind of customers के बारे में जानना चाह रहे हो, तो ये क्या है, डिस्क्रिप्टिव Research है। क्लियर? यहाँ पे कोई नई चीज़ नहीं आप ढूंढ रहे हो, बस आप जानना चाहते हो कि किस लोग, किस तरीके के लोग हैं जो हमारे प्रोडक्ट को परचेज कर रहे हैं। इसी तरीके से जो नेक्स्ट Objective हो सकता है, to determine the frequency with which something occur और with which it is associated with something else, यानी कि कोई चीज़ कितने तरी-, कितनी फ्रीक्वेंसी से जो है किसी दूसरे से रिलेट है या फिर किस, किस फ्रीक्वेंसी से वो चीज़ ऑकर करती है, इस चीज़ को भी हेल्प करता है Research। ठीक, इस टाइप के Research को हम क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक Research कहते हैं। क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक Research। यहाँ पे डायग्नोस करता है, आइडेंटिफाई करता है कि कौन किससे कितना रिलेटेड है, कौन सा फ-, जो वेरिएबल है वो दूसरे से कितना रिलेटेड है। उस टाइप के अगर आपको जानना है किसी चीज़ के बारे में तो डायग्नोस्टिक Research कहते हैं। इसी तरह से कॉजल Research आता है, to test a hypothesis of a causal relation between variable. ये भी जो है Objective होता है Research का। कॉजल Research क्या होता है, कॉजल में हम नॉर्मली जानना चाहते हैं कि क्या होगा effect, will buyer purchase more of our product in a new package. ये क्या है, कॉजल, कॉजल Research का एक Objective हो गया कि क्या अगर हम अपनी पैकेजिंग को चेंज करते हैं तो क्या कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को ज़्यादा परचेज करेगा। तो हम प्रोडक्ट की पैकेजिंग और परचेजिंग दोनों पे हम रिलेशनशिप को, कॉजल रिलेशनशिप को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। तो cause and effect relationship, causal मतलब कॉज एंड इफेक्ट, यानी कि अगर हम कोई चीज़ चेंज करते हैं तो उसका इफेक्ट दूसरे चीज़ पे क्या होगा। तो हमने पैकेजिंग चेंज करने की बात कही तो उसका इफेक्ट जो है परचेजिंग पे क्या होगा, क्या ज़्यादा परचेजिंग होगी या फिर कम परचेजिंग होगी। तो कॉजल, तो ये अलग-अलग Objective होते हैं Research के। तो अगर आप समराइज़ करें इनको तो आपका जो Objective of Research हो सकता है वो कि आप जो है नए क्वेश्चंस, क्वेश्चंस के आंसर को डिस्कवर करने की कोशिश करते हैं, प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं, हिडन ट्रूथ को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं, समथिंग जो कि डिस्कवर नहीं हुआ उसको डिस्कवर करने की कोशिश करते हैं, किसी फिनोमेना के बारे में फैमिलियरिटी पाने की कोशिश करते हैं, न्यू इंसाइट्स, नई जानकारी उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं, किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल सिचुएशन या ग्रुप की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, कौन सी चीज़ कितनी फ्रीक्वेंसी के साथ ऑकर हो रही है या किसी दूसरे से एसोसिएटेड है उसको जानने की कोशिश करते हैं, और वहीं पे कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को भी आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। Objective होता है Research का। ये सारी चीज़ें क्या हैं, Objective है Research का। Research इन सब चीज़ों में हेल्प करता है। इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ Research, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे डिस्क्रिप्टिव एंड एनालिटिकल Research क्या होता है।
तो देखिए डिस्क्रिप्टिव Research नाम से क्लियर है कि डिस्क्रिप्टिव यानी कि डिस्क्राइब करना, यानी कि ये क्या करता है किसी स्टेट ऑफ अफेयर्स को, यानी कि कोई, अ, फैक्ट्स है, कोई फिगर्स है, कोई ऑब्जेक्ट है, कोई सिचुएशन है, उसको एज इट इज डिस्क्राइब कर देता है, यानी कि क्या चल रहा है या क्या हुआ था, इस चीज़ को डिस्क्राइब कर देता है। तो उस टाइप के Research को हम क्या कहते हैं, डिस्क्रिप्टिव Research कहते हैं। Description of the state of affairs as it exist at present, यानी researcher report what has happened और व्हाट इज हैपनिंग। अब सपोज करें कि कोई घटना घटी है, कोई इवेंट हुआ, तो वो इवेंट कब से स्टार्ट हुआ, क्या क्या इवेंट में हुआ और कब खत्म हुआ, इस तरीके से जब हम डिस्क्राइब कर देते हैं किसी इवेंट को या किसी हैपनिंग को, तो वो चीज़ डिस्क्रिप्टिव Research कहलाती है। Normally use in social science and business research. तो नॉर्मली ये जो डिस्क्रिप्टिव Research होता है कहाँ पे होता है, सोशल साइंस Research में या फिर business research में खासकर होता है, जैसे मैनेजमेंट में होता है, मैनेजमेंट Research में खासकर। तो जैसे कि फ्रीक्वेंसी ऑफ शॉपिंग, यानी कि लोग कितनी बार शॉपिंग जाते हैं मंथ में, ईयर में, या प्रेफरेंसेस ऑफ पीपल, पीपल के प्रेफरेंसेस क्या हैं, तो इस टाइप के Research क्या होते हैं, डिस्क्रिप्टिव Research होते हैं। नेक्स्ट जो है एनालिटिकल Research. तो एनालिटिकल Research जस्ट डिस्क्रिप्टिव से थोड़ा आगे है, एनालाइज करता है, यानी कि यहाँ पे जो हमारे पास डेटा अवेलेबल है उस डेटा को एनालाइज करके क्यों हुआ, हम उस चीज़ को फाइंड आउट करने हैं। डिस्क्रिप्टिव क्या है, व्हाट, डिस्क्रिप्टिव Research में व्हाट इज हैपनिंग, और एनालिटिकल में व्हाई इट इज हैपनिंग, यानी कि क्यों हो रहा है, ये चीज़ जानने की कोशिश करते हैं एनालिटिकल Research में। तो द रिसर्चर यूज फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन ऑलरेडी अवेलेबल, जो ऑलरेडी फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उसको यूज करता है और एनालाइज करता है to make critical evaluation of the material. यानी कि अगर कोई सपोज करिए एक्सीडेंट हुआ तो डिस्क्रिप्टिव में क्या होगा कि इस टाइम पे इतने बजे यहाँ पे एक्सीडेंट हो गया, लेकिन एनालिटिकल में होगा कि वो एक्सीडेंट क्यों हुआ, किसकी गलती थी, क्या वजह थी जो एक्सीडेंट हुआ। तो इस टाइप के Research को हम क्या कहते हैं, एनालिटिकल Research कहते हैं। जैसे कि आप एग्जांपल देख सकते हैं कि examining the fluctuation of US international trade balance during 1974 to 1995 is an example of descriptive research. यानी कि उस वक्त फ्लक्चुएशन हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ पंचानवे में, तो जो वो फ्लक्चुएशन हुआ यूएस इंटरनेशनल ट्रेड का, तो उसको हम क्या कहते हैं, डिस्क्रिप्टिव। लेकिन अब ये आप बताएंगे कि क्यों हुआ, why, explaining why and how US trade balance move in a particular way over time is an example of analytical research. Why and how, कैसे और क्यों, तो ये एनालिटिकल होता है, what is डिस्क्रिप्टिव होता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ Research हम देखेंगे, that is fundamental and applied research. तो देखिए फंडामेंटल Research को हम बेसिक या प्योर Research भी कहते हैं और अप्लाइड Research को हम एक्शन Research भी कहते हैं। यहाँ पे नाम से ही क्लियर है, फंडामेंटल यानी बेसिक यानी प्योर, यानी कि यहाँ पे सिर्फ क्या होता है कि आप अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए या फिर जनरलाइजेशन के लिए कोई कॉन्सेप्ट या थ्योरी बनाने के लिए आप जो है ये Research करते हो, उसका कोई यूज़ नहीं होता, एज अ मतलब प्रैक्टिकल यूज़ नहीं होता, यूज़ होता है लेकिन प्रैक्टिकल यानी किसी इमीडिएट प्रॉब्लम को सॉल्व करने का आप उस Research का यूज़ नहीं करते हो, वहाँ पर आप कॉन्सेप्ट या अपनी नॉलेज को इंक्रीज करने के लिए वो Research करते हैं। तो फंडामेंटल या बेसिक प्योर Research क्या हो जाएगा, concern with generalization and with the formulation of a theory, gathering knowledge for knowledge sake. यानी कि आप नॉर्मली देखते होंगे बहुत सारे, अ, कॉन्सेप्ट्स आते रहते हैं, बहुत सारे, अ, फैक्ट्स फिगर्स आते रहते हैं, लेकिन वो सबके नॉलेज का एक कोई इमीडिएट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए नहीं होते, बस नॉलेज इंक्रीज करने के लिए होता है। तो उस टाइप के Research को कहते हैं फंडामेंटल Research. जैसे कि a study of factors impacting each stage of product life cycle, यानी कि प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के जो अलग-अलग स्टेज होते हैं उसको कौन-कौन से फैक्टर हैं जो कि इंपैक्ट डालते हैं। अब ये क्या है कि कोई इमीडिएट प्रॉब्लम को तो सॉल्व करता नहीं, ये क्या है फैक्ट्स, ये थ्योरी बना रहे हैं, कॉन्सेप्ट बना रहे हैं बस।
तो इस टाइप के Research को क्या कहते हैं, फंडामेंटल या बेसिक Research. वहीं पे दूसरा है अप्लाइड यानी कि एक्शन Research. यहाँ पे नाम से क्लियर, अप्लाइड यानी कि उस Research की फाइंडिंग्स को अप्लाई किया जाता है प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, यानी कि आपने जो भी Research किया उससे जो फाइंडिंग आई उसका यूज़ करके हम जो है प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो aims at finding a solution for an immediate problem facing a society और एन इंडस्ट्रियल बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, यानी कोई भी इंडस्ट्री या कोई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कोई प्रॉब्लम फेस कर रहा होता है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो Research किया जाता है that is applied और एक्शन Research. तो एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं कि investigating if background music in a work environment can contribute to greater productivity, यानी कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में लगता है कि प्रोडक्टिविटी एम्प्लॉय की कम है या फिर उसको बढ़ानी चाहिए, तो वो उस पर Research करना चाहते हैं कि क्या अगर हम बैकग्राउंड में म्यूजिक चलाएँ तो वर्किंग एनवायरनमेंट में तो क्या इससे प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, और अगर फाइंडिंग आती है बढ़ती है तो बट ऑब्वियस बात है कि उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो इस टाइप के Research को क्या कहते हैं, अप्लाइड Research. नेक्स्ट जो टाइप है that is qualitative and quantitative Research. इससे सभी लोग जाहिर होंगे। क्वांटिटेटिव यानी कि वो Research जहाँ पे क्वांटिटेटिव टर्म्स में यानी कि क्वांटिटी या अमाउंट में जो है Research को कंडक्ट किया जाता है, मेजरमेंट जो होता है वो क्वांटिटी या अमाउंट में होता है। Applicable to fact situation that can be express in terms of quantity. ये नॉर्मली कहाँ पे होता है, वैसे फैक्ट्स में ऐसे सिचुएशन पे एप्लीकेबल होता है जहाँ पे टर्म क्वांटिटी के टर्म्स में उसको हम डिफाइन कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे कि आप कोई Research कर रहे हैं कि जहाँ पे आप ये जानना चाहते हैं कि amount of time a doctor takes to attend to a patient when the patient walks into the hospital, यानी कि जब कोई पेशेंट हॉस्पिटल में आता है तो कितना टाइम लगता है डॉक्टर को उस पेशेंट को डील करने में, तो इस तो इस टाइम को कितना टाइम लगा, टाइम यानी क्वांटिटी, यानी इसको आप जो है मेजर कर सकते हो, तो ये क्वांटिटेटिव Research होता है। वहीं पे दूसरा है क्वालिटेटिव Research. तो क्वालिटेटिव Research क्वालिटी को मेजर करता है, क्वालिटी से रिलेटेड होता है, क्वालिटी या काइंड से related, concern with qualitative phenomena like quality, kind या फिर आप समझ करिए कि मोटिवेशन, पर्सनैलिटी, आप जो है टेस्ट, एटीट्यूड, इन सबसे चीज़ें रिलेटेड क्वालिटी Research करते हैं तो क्या होता है, क्वालिटेटिव Research हो। जैसे कि why do you buy ice cream today, यानी कि आपने आज आइसक्रीम क्यों खरीदा, तो अब इसमें आप क्वान्टिफाई तो नहीं कर सकते ना कि हम जो है बहुत पसंद था इसलिए हमने खरीदा, मन कर रहा था इसलिए खरीदा, तो यहाँ पे आप जो है क्वान्टिफाई नहीं कर सकते, ये क्या है, क्वालिटेटिव, क्वालिटी है। तो इस टाइप के Research को हम क्या कहते हैं, क्वालिटेटिव Research कहते हैं। नेक्स्ट जो टाइप ऑफ Research है that is conceptual and empirical Research. तो कॉन्सेप्चुअल और एम्पेरिकल दोनों में डिफरेंस है। जैसे कि आपने अभी डिस्क्रिप्ट देखा तो वहाँ पे क्या है जो है डिस्क्राइब किया जाता है फैक्ट्स को, और जो है आपने इससे पहले देखा था फंडामेंटल, फंडामेंटल में क्या है जनरलाइजेशन यानी कि कॉन्सेप्ट बनाया जाता है, तो वही चीज़ है। कॉन्सेप्चुअल यानी कि क्या हो गया, यहाँ पे आप न्यू कॉन्सेप्ट या न्यू थ्योरी बनाते हो। ऐसा Research जहाँ पे आपका मेन मोटिव होता है कि कोई नया कॉन्सेप्ट देना, कोई नया थ्योरी देना, कोई नया कंटेंट देना, टॉपिक देना। ये ये Research जो है नॉर्मली किसके द्वारा यूज करते हैं, फिलोसफर द्वारा, और thinkers to develop new concept और टू इंटरप्रेट एग्जिस्टिंग वन, यानी कि जो ऑलरेडी कॉन्सेप्ट बने हुए हैं उसको दोबारा से री इंटरप्रेट करना या फिर कोई नया फिलॉसफी, कोई नया कॉन्सेप्ट डेवलप करना, इस कॉन्सेप्चुअल Research का काम होता है। Research is conducted by observing and analysing already present information on a given topic, यानी कि कोई भी टॉपिक है तो उस पर ऑलरेडी जो इन्वायरमेंट में इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी उसको ऑब्जर्व करके जो है यहाँ पे हम कॉन्सेप्ट डेवलप करते हैं। Doesn't involve conducting any practical experiment, यानी कि कॉन्सेप्चुअल में कोई भी प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट नहीं होता है। जैसे कि आप देख, आपने देखा होगा सर इसाक न्यूटन ने थ्योरी दी थी ग्रेविटेशन और मोटिवेशन मोशन की थ्योरी दी थी। तो यहाँ पे क्या है, तो ये जो है इन्होंने अपने सराउंडिंग को जो है एनालाइज किया और उसको कॉन्सेप्चुअलाइज कर दिया। जैसे मोटिवेशन की थ्योरी, बहुत सारी थ्योरीज हैं आपने पढ़े होंगे, तो वो सभी क्या है कॉन्सेप्चुअल रिसर्च है, उनको उन्होंने उस कंडीशन को, सराउंडिंग को एनालाइज किया और थ्योरी दे दी। तो that is conceptual research. वहीं पे दूसरा है एम्पेरिकल रिसर्च। एम्पेरिकल रिसर्च में क्या होता है, एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट किए जाते हैं, यानी कि फैक्ट्स को, फाइंडिंग्स को, सॉल्यूशन को फाइंड आउट करने के लिए एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए जाते हैं। कॉन्सेप्चुअल रिसर्च में सराउंडिंग में जो भी इन्वायरमेंट में अवेलेबल चीज़ें हैं उसको यूज़ करके कॉन्सेप्ट या थ्योरीज बनाई जाती हैं। एम्पेरिकल में एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं, इसको हम एक्सपेरिमेंटल टाइप ऑफ रिसर्च भी कहते हैं। तो research based on observation, experiment and verifiable evidence, यानी यहाँ पे जो है एविडेंस भी आपको मिलेगा, प्रूफ भी मिलेगा। If listening to happy music while working में प्रमोट क्रिएटिविटी, यानी कि क्या अगर हम काम करते हो तो अगर म्यूजिक सुनते हैं तो क्या इससे हमारी क्रिएटिविटी बढ़ती है। तो अब ये क्या है, ये एक तरीके का एम्पेरिकल रिसर्च है। आप जो है इस पर रिसर्च कंडक्ट करोगे, इन्वेस्टिगेशन करोगे, ठीक है, तो इस पे क्या है एम्पेरिकल रिसर्च। इसी से एक एग्जांपल और होता है कि जैसे if finding of DNA testing, यानी कि फाइंडिंग अगर आप डीएनए टेस्टिंग करते हैं तो उसकी जो फाइंडिंग आती है वो एम्पेरिकल रिसर्च है। डीएनए टेस्टिंग आप ऑब्जर्व करके नहीं देखते, उसमें आपको टेस्टिंग करनी पड़ेगी, इन्वेस्टिगेशन एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है, तब जाके आपको इसकी फाइंडिंग आती है। तो दैट इज एम्पेरिकल रिसर्च. तो ये पे इसके अलावा कुछ और भी रिसर्च टाइप हैं, जैसे कि आप देखते हैं वन टाइम और लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च। वन टाइम और लॉन्गिट्यूडनल, यानी कि वन टाइम ऐसे रिसर्च जो कम एक बार कंडक्ट किया जाता है। वहीं पर लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च वो रिसर्च होते हैं जो टाइम इंटरवल पे कंडक्ट किए जाते हैं, जैसे कि हर साल कंडक्ट किया जा रहा है, फिर हर जो है हर छः छः महीने पे कंडक्ट किया जाता है, तो उसको लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च कहेंगे। और वो रिसर्च जो एक बार कंडक्ट किए जाते हैं उसको हम वन टाइम रिसर्च कहते हैं। इसी तरीके से क्लिनिकल और डायग्नोस्टिक रिसर्च होता है। तो क्लिनिकल और डायग्नोस्टिक रिसर्च क्या होता है, ये कॉज ऑफ थिंग्स और इवेंट को फाइंड आउट करने के काम आता है। यानी कि ऐसा रिसर्च जहाँ पे हम किसी भी चीज़ का कॉज या किसी भी चीज़ की जो रीज़न था उसको फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, क्लिनिकल और डायग्नोस्टिक रिसर्च। जैसे कि आपने देखा होगा फीवर, तो लगातार फीवर आ रहा है तो क्यों आ रहा है, तो आपका ब्लड का सैंपल लिया जाता है और सैंपल पे इन्वेस्टिगेशन किया जाता है और आपके फाइंड आउट किया जाता है कि क्या बीमारी है, क्यों फीवर आ रहा है। तो इस टाइप के रिसर्च को हम क्या कहते हैं, क्लिनिकल और डायग्नोस्टिक रिसर्च। इसी तरीके से है फील्ड सेटिंग और लेबोरेटरी और साइमुलेशन रिसर्च। तो फील्ड सेटिंग, फील्ड सेटिंग रिसर्च यानी कि ऐसा रिसर्च जहाँ पे आपको फील्ड में जाना पड़ता है। जैसे साइंटिस्ट लोग क्या करते हैं, जंगलों में जाते हैं, वहाँ पे रिसर्च कर रहे हैं, पहाड़ों पे जा रहे हैं तो रिसर्च कर रहे हैं, तो फील्ड सेटिंग रिसर्च। अभी दूसरा है कि लेबोरेटरी और साइमुलेशन रिसर्च, यानी कि आप वैसा इन्वायरमेंट एक जगह कहीं ऑफिस में कहीं जगह पे सेटअप कर लेते हैं लैब के अंदर, वहाँ पे रिसर्च करते हैं, तो लेबोरेटरी या साइमुलेशन रिसर्च कहलाता है। इसी तरीके से दूसरा है हिस्टोरिकल रिसर्च। हिस्टोरिकल रिसर्च यानी कि जहाँ पे आप पास्ट इवेंट्स और आइडियाज़ के बारे में जो है रिसर्च कंडक्ट करते हो। पास्ट इवेंट्स जो हुए हैं या पास्ट लोगों के बारे में जो आप कहते हैं ना अवशेष मिलते हैं, तो उसके ऊपर जो है रिसर्च जब करते हैं तो उस टाइप के रिसर्च को हम क्या कहते हैं, हिस्टोरिकल रिसर्च कहते हैं। Importance ऑफ रिसर्च, तो रिसर्च की मीनिंग और Objective आप पढ़कर समझ ही गए होंगे कि क्या Importance हो सकता है। तो सबसे पहले है कि हेल्प्स टू नो और अंडरस्टैंड द की प्रॉब्लम, यानी कि एक्चुअली में प्रॉब्लम है क्या उसको जो है आइडेंटिफाई करने में, उसको समझने में जो है ये रिसर्च हेल्प करता है, क्योंकि रिसर्च को कंडक्ट करने से पहले आपको अपनी प्रॉब्लम को क्या करना पड़ता है, फॉर्मुलेट करना पड़ता है, रिसर्च प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट करना पड़ता है और हाइपोथेसिस बनाना पड़ता है। तो ये जो है आपको प्रॉब्लम को समझने में जो है हेल्प करता है, उसको जानने में समझने में हेल्प करता है। Helps to find out the solution of a problem. But obvious बात है कि जब आप रिसर्च करोगे तो आप ना किसी ना किसी टॉपिक पे किसी ना किसी ऑब्जेक्टिव के लिए जो है रिसर्च कंडक्ट करते हैं और रिसर्च कंडक्ट करके उस प्रॉब्लम को सॉल्व आउट करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि एक्शन रिसर्च में होता है। Recognise the potential opportunities and threats, यानी कि जब आप रिसर्च करेंगे तो वहाँ पे जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो तो सॉल्व होगी, साथ ही साथ आपको जो है फर्दर कोई अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है, या फिर किन चीज़ों से खतरा है, किन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, वो सारी चीज़ें जो है आपको पता चलती हैं। क्लियर? तो that is recognise the potential opportunities and threat. जैसे कि आप मेडिसिन के लिए रिसर्च होता है तो मेडिसिन में जो भी रिसर्च होता है तो उसमें उसके क्या क्या जो है सिम्टम्स हो सकते हैं वो भी चीज़ें बताई जाती हैं। यानी कि अगर आप कोई दवाई खाएंगे तो इसके जो है ये सिम्टम्स हो सकते हैं कि हो सकता है कि आपको दवाई खाने के बाद चक्कर आए, या फिर जैसे आप जो है कफ सिरप पीते हैं तो कफ सिरप पीने के बाद जो है नींद आ जाती है, तो ये क्या है, ये सिम्टम्स हैं, तो ये साइड इफेक्ट्स जो कहलाते हैं। तो ये क्या है, जब भी कोई चीज़ होती है, कोई रिसर्च होता है तो उसमें क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या जो है उसके थ्रेट्स हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें जो है पता चलती हैं। इसी तरीके से selection of the best alternative, यानी कि जब रिसर्च किया जाता है तो वहाँ पे किसी एक सोल्यूशन पर नहीं पहुंचा जाता है, वहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस आपको मिलेंगे उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो है कौन सा बेस्ट ऑप्शन जो है चूज करेंगे। विच कार और प्रमोशन स्ट्रेटजी टू बी यूज, जैसे कि मार्केटिंग में होता है, आप प्रमोशन करने के लिए आप एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं, सेल्स प्रमोशन कर सकते हैं, पब्लिसिटी कर सकते हैं, पब्लिक रिलेशन कर सकते हैं। तो कौन सा चूज करें रिसर्च के जरिए आप कंफर्म कर सकते हैं। या फिर अब आप सपोज करें कि आपको कार लेना है तो मार्केट में हुंडई की भी कार है, टाटा की कार है, या फिर आप जो है महिंद्रा की कार है, ठीक है, अब कौन से मारुति की कार है, तो कौन सी कार लें, तो उसके लिए क्या आप करते हो, आप रिसर्च करते हो। रिसर्च में क्या करोगे कि आप मल्टीपल जो ब्रांड के कार हैं उनको जो है आप जो है सेलेक्ट करोगे, उसके बाद जो है अपने बजट के अकॉर्डिंग उसमें जो शॉर्ट लिस्टिंग करोगे, फिर उसके बाद उसके फीचर्स, उसकी माइलेज, उसके बाद जो है आपके पास मल्टीपल कि आपके पास छाट के आएंगे कि दो या तीन कार बचेंगे लिस्ट में, तो अब उन दो या तीन कार्स में से भी आपको जो है बेस्ट को चूज़ करना है। तो यानी कि सिलेक्शन ऑफ बेस्ट अल्टरनेटिव में आपको रिसर्च जो है वो हेल्प करता है। वहीं पे रिसर्च जो है वो हेल्प करता है मार्केट एनालिसिस में। मार्केट एनालिसिस के कहने का मतलब यहाँ पे है, चाहे वो आप प्रोडक्ट के बारे में जानना चाहते हो, चाहे वो कस्टमर की फीडबैक के बारे में जानना चाहते हो कि कस्टमर आपका प्रोडक्ट परचेज करता है तो क्यों परचेज करता है, कस्टमर जो है अगर प्रोडक्ट परचेज नहीं कर रहा है तो क्यों नहीं कर रहा है, कौन सा फीचर है, कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है, प्राइसिंग ज़्यादा है या फिर कोई क्वालिटी उसकी नहीं है, क्यों नहीं है। तो मतलब कि आपको जो है मार्केट एनालिसिस में भी ये हेल्प करता है। साथ ही साथ प्रोडक्ट, यानी कि कौन सा प्रोडक्ट बनाया जाए, कौन सा प्रोडक्ट बनाया जाए जिससे कि कस्टमर की नीड को फुलफिल किया जा सकता है, उस चीज़ में एनालिसिस में हेल्प करता है। डिमांड एनालिसिस, यानी कि डिमांड को कैसे जो है बढ़ाया जा सकता है, या फिर कस्टमर की किन प्रोडक्ट की डिमांड है उसको आप जो है एनालाइज किया जा सकता है। प्राइस में चेंज करने पर डिमांड में कितना फ्लक्चुएट किया होता है, इसको भी आप जो है एनालिसिस कर सकते हैं। कॉम्पिटिटर एनालिसिस, आपका कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है, वो क्या प्रोडक्ट बेच रहा है, वो क्या प्राइसिंग रख रहा है, उसकी क्या स्ट्रेटजीज हैं, प्रमोशनल स्ट्रेटजीज क्या यूज़ कर रहा है, वो सारी चीज़ें अगर आपको जाननी हो तो रिसर्च आप कंडक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से प्रोडक्ट एनालिसिस, जैसे कि हमने बताया कि अगर आपको कोई नया प्रोडक्ट बनाना है या फिर ऑलरेडी आपके पास जो प्रोडक्ट है उसके क्या फीचर्स हैं, उसमें क्या जो है कमी है या फिर क्या इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, उसकी पैकेजिंग में, उसकी डिज़ाइनिंग में, उसकी ब्रांडिंग में क्या चीज़ें की चेंज की जा सकती है, वो सारी चीज़ें जो है आप रिसर्च के जरिए जो है उसमें आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसकी एनालिसिस कर सकते हैं। तो यानी कि रिसर्च जो है वो हर फील्ड में है, आप कोई भी फील्ड हो हर फील्ड में जो है रिसर्च का यूज़ करते हैं। आप छोटी से छोटी चीज़ खोज रहे हैं तो वो क्या है, वो रिसर्च है। तो हर सेक्टर में जो है रिसर्च आपको हेल्प करता है। बात कर ले Qualities of Research की, यानी कि रिसर्च की क्या क्वालिटी है। तो देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ क्लियरली डिफाइंड Objective, यानी कि जब भी आप कोई रिसर्च करने जाते हो तो उसका Objective क्या है, क्यों रिसर्च कर रहे हो, पर्पज क्या है, वो जो है क्लियरली डिफाइंड होता है। पहली क्वालिटी तो ये हो गई। दूसरी क्वालिटी सिस्टमैटिक, यहाँ पे क्या होता है कि स्टेप बाय स्टेप आप जो है रिसर्च को कंडक्ट करते हो। ये नहीं कि जो है पहले पहुँच गए मार्केट में डेटा कलेक्ट करने पहुँच गए और आपको पता ही नहीं कि Objective क्या है, आपको पता ही नहीं कि हाइपोथेसिस क्या है, आपको यही नहीं पता कि कौन से इंस्ट्रूमेंट से डेटा कलेक्ट करना है। ऐसा नहीं, आप जो है स्टेप बाय स्टेप जो है यहाँ पे रिसर्च को कंडक्ट करते हैं कि सबसे पहले आप जो है प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हो, प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट करते हो, उसके बाद रिसर्च डिजाइन बनाते हो कि कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज़ करने हैं, कहाँ से डेटा कलेक्ट करना है, कैसे डेटा कलेक्ट करना है, उसके बाद डेटा को कलेक्ट करते हो, फिर उसके बाद एनालिसिस करते हो डेटा को, वहाँ पे जो है डिफरेंट डिफरेंट स्टैटिस्टिकल टूल का यूज़ करते हो, फिर उसके बाद जो है फाइंडिंग्स आती हैं उसमें रिकमेंडेशन देते हो, सजेशन देते हो, अपेंडिक्स लगाते हो। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, सिस्टमेटिक तरीके से होती हैं। देन आता है एथिकली कंडक्टेड, यानी कि यहाँ पे यानी कि आप जो है गलत तरीके से रिसर्च को कंडक्ट किया जा रहा है, यहाँ पे जो है सही तरीके से, गुड तरीके से, गुड मैनर में जो है आप जो है रिसर्च को कंडक्ट करते हैं। देन आता है फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी करने का मतलब कि फ्लेक्सिबल है, यानी कि इसमें चेंजेस किए जा सकते हैं। अब सपोज करें कि आप जो है रिसर्च कंडक्ट कर रहे थे, आपने जो है डिजाइन किया था कि क्वेश्चनर का यूज़ करेंगे हम डेटा कलेक्ट करने के लिए, लेकिन आपको लगता है कि नहीं यहाँ क्वेश्चन है, यहाँ पे ऑब्जर्वेशन मेथड जो है वो ज़्यादा बेटर रहेगा, तो आप जो है वहाँ पे ऑब्जर्वेशन मेथड के जरिए जो है डेटा कलेक्ट कर सकते हो। तो फ्लेक्सिबल है, can be re examine till correct finding, यानी कि जब तक आपका करेक्ट फाइंडिंग नहीं आती आप तब तक उसको जो है री एग्जामिन कर सकते हो, उसमें चेंजेस कर सकते हो। फ्लेक्सिबिलिटी। रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी यानी कि ट्रस्टेबल है, यानी कि देखिए रिलायबल कोई चीज़ कब होती है, जब आप उस चीज़ का यूज़ करो और बार बार वो सेम टाइप का मेजरमेंट दे। आप जो है स्केल यूज़ करते हो तो पाँच से मीटर, पाँच सेंटीमीटर अगर स्केल से कोई चीज़ दिखा रहा है तो आप किसी भी स्केल से मेजर करोगे तो पाँच सेंटीमीटर ही होगा, यानी कि वो रिलायबल है, इंस्ट्रूमेंट रिलायबल है। तो ये रिसर्च जो होता है वो क्या होता है, रिलायबल होता है, यानी कि रिसर्च करके जो भी चीज़ें फाइंड आउट की जाती हैं, जो भी सोल्यूशन आता है उस पर आप भरोसा कर सकते हैं। क्लियर। देन नेक्स्ट क्वालिटी है दैट इज वैलिडिटी, यानी कि ये वैलिड होता है, एप्लीकेबल होता है, जिस पर्पज से जो है आपने रिसर्च को कंडक्ट किया है उस पर्पज को वो सॉल्व करता है। ऐसा नहीं है कि जो पर्पज था उसको सॉल्व करने के बजाय कोई दूसरा पर्पज सॉल्व कर रहा है तो फिर रिलायबल हुआ ही नहीं, वो वैलिड नहीं हुआ, यानी कि एप्लीकेबिलिटी होती है, रिसर्च की फाइंडिंग्स का यूज़ किया जा सकता है, वैलिडिटी यानी कि एप्लीकेबिलिटी, आप उसको यूज़ कर सकते हो। एक्यूरेसी, डेटा क्या होगा यहाँ पे, एक्यूरेट होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो रिसर्चर्स होते हैं वो अंदाजा नहीं लगाते हैं, बल्कि क्या करते हैं, वो डेटा को एक्चुअली में कलेक्ट करते हैं। डेटा को पर्सनली कलेक्ट करेंगे, प्लस उस पर जो है एनालिसिस स्टैटिस्टिकल टूल का यूज़ करते हैं। तो एक्यूरेट डेटा यहाँ पे जो है नियरली आपको मिलेगा। यहाँ पे अजम्पशंस नहीं होते हैं, क्लियर, यहाँ पे गेस नहीं किया जाता है। Last but not least generalisability, यानी कि यहाँ पे क्या है कि जो रिजल्ट्स होते हैं, जो फाइंडिंग्स होते हैं रिसर्च को, आप उसको जनरलाइज कर सकते हो, यानी कि लार्ज नंबर ऑफ पब्लिक पे जो है उसको आप जो है अप्लाई कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि जो है जिसके लिए रिसर्च कंडक्ट किया गया था सिर्फ उसी पे एप्लीकेबल होगा, नहीं, आप जो है उस रिसर्च की फाइंडिंग को लार्ज नंबर ऑफ पीपल पे एप्लीकेबल कर सकते हो। अब किसी पर्सन को कोई बीमारी हुई, अब उसके लिए जो है मेडिसिन रिसर्च करके बनाई गई, तो अब वो टाइप की बीमारी किसी को भी होगी तो वो मेडिसिन वहाँ पर इफेक्ट करेगी। तो ये जनरलाइजेबिलिटी हो गया, क्लियर। तो रिसर्च करके जो है आप चीज़ों को जो भी फाइंडिंग आती है उसको जनरलाइज कर सकते हो, लार्ज नंबर ऑफ पीपल पे उसको एप्लीकेबल कर सकते हो।